ईयू को सोते हुए दिखाया जाता है जो नींद में बोलता है केक मुझे टीज मत करो, लेकिन जब उसकी आंखें खुलती है तो वो देखता है कि केक वहाँ पर नहीं है। यहाँ पर वो जाता है फ्रेश होने के लिए और उसके बाद अपना होमवर्क करने लगता है। जैसे ही वो अपने बेड की तरफ मुड़ के देखता है तो यहाँ पर इमेजिन करता है केक को कि केक किस तरीके से यहाँ पर हमेशा कॉमिक्स पढ़ता रहता था। उसके बाद ईयू को अपने कंप्यूटर पर बैठा हुआ दिखाया जाता है जहाँ पे उसके बिग ब्रदर आते हैं और उससे कहते हैं अभी सात नहीं बजे हैं, वो ऑनलाइन नहीं आने वाला अभी। ईयू से कहता है मैं जानता हूँ पर मैं वेट कर रहा हूँ। यहाँ पर उसके ब्रदर कहते हैं चलो तुम मेरे साथ चलो, बाहर से कुछ फूड खरीद के लाते हैं, तुम्हारे लिए कुछ टॉय भी परचेज़ कर लेंगे। लेकिन ईयू जाने से मना कर देता है। यहाँ पर उसके ब्रदर कहने लगते हैं तुम पूरे हफ्ते से इसी तरीके से कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हो। यहाँ पर उनसे कहता है ईयू क्या पता वो ऑनलाइन आ जाए, इसलिए मैं वेट करता रहता हूँ। उसके ब्रदर उसे समझाते हैं कि दोनों साइड का टाइम जोन अलग है, तुम्हें पता है ना इस बारे में। यू कहता है मुझे पता है इस बारे में। उसके ब्रदर कहते हैं जब तुम्हें पता है तो तुम खुद हिसाब लगाओ, इस टाइम वो स्कूल गया होगा, क्यों तुम डेली इस तरीके से यहाँ पर बैठे रहते हो और उसका वेट करते रहते हो। ईयू कहता है मुझे लगा क्या पता वो पाँच मिनट के लिए ऑनलाइन आ जाए, इसलिए मैं वेट करता हूँ। उसके ब्रदर उससे कहते हैं क्या तुम सच में ऐसा सोचते हो ईयू? उसके ब्रदर उससे कहते हैं कि तुम्हें भी अपनी लाइफ जीनी होगी, अपना अच्छे से ख्याल रखो जैसा कि तुमने कहा था केक से, थोड़ा ग्रो अप करो और अपने आप को इम्प्रूव करो। अब तुम ऐसे ही तो नहीं रहने वाले ना कि जब केक आए और वो तुम्हें इसी तरीके से देखे, चेंज करो अपने आप को। तो यहाँ पर ईयू कहता है ओके ब्रदर, मैं भी एक परफेक्ट पर्सन बनना चाहता हूँ। तो यहाँ पे उसका ब्रदर कहने लगता है ये जो तुम्हारे टाइम जोन की प्रॉब्लम है उसके लिए मेरे पास एक सजेशन है। फिर दिखाया जाता है ईयू घर वापस आता है तो उसकी मॉम कहती है तुम खाना खा लो। ईयू कहता है पहले मॉम मैं अपना कंप्यूटर चेक कर लूँ। ईयू जाके कंप्यूटर देखता है तो वहाँ पर केक के मैसेज होते हैं। केक उससे कहता है कि मैं यहाँ पर ठीक हूँ, लेकिन यहाँ पर वहाँ से ज़्यादा ठंड है, और कहता है कि जब से मैं यहाँ पर आया हूँ मैंने मॉर्निंग को कभी भी शावर नहीं लिया है, इस बात को लेके तुम मुझसे नाराज़ मत होना ईयू, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी है। फिर वो उससे पूछता है कि तुम कैसे हो, तुमने कोई नई फ्रेंड्स बनाए, तुमने कोई क्लब ज्वाइन किया है स्कूल में, मुझे पीक ने बताया था कि उसने ड्रामा क्लब ज्वाइन कर लिया है। और वो कहता है मैं यहाँ पे फुटबॉल खेलता हूँ, काफ़ी थक जाता हूँ, पर मेरी इंग्लिश अभी भी अच्छी नहीं हुई है। वो यहाँ पे अपनी सिस्टर क्रीम के बारे में भी बताता है कि उसे इंग्लिश सुन के रोना आता था, उसके साथ नेबर के बच्चे खेलना शुरू करते थे तो ये सोच के मुझे हंसी आती थी, और वो हमेशा कहती है कि वो तुम्हारे ब्रदर को याद करती है। उसकी ये मैसेज पढ़ के यहाँ पे ईयू स्माइल करता है। उससे आगे कहता है केक कि तुम भी अपना अच्छे से ख्याल रखना और बीमार मत होना, और अगली बार मैसेज में मुझे अपने बारे में भी बताना, मैं तुम्हें काफ़ी मिस करता हूँ ईयू। यहाँ पर ये सब कुछ पढ़ने के बाद थोड़ा सैड हो जाता है ईयू, क्योंकि वो भी केक को मिस करता है। उसके बाद दिखाया जाता है ईयू के रूम में उसके फ्रेंड को, जहाँ पर वो पूछता है उससे, तुम अभी तक सोए नहीं? फ़ी कहता है, मुझे अभी नींद नहीं आ रही। फ़ी उससे पूछता है, क्या तुम अब ठीक हो? यू कहता है, मैं तो ठीक हूँ। फ़ी उससे कहता है, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि केक यहाँ से चला गया है, क्या उसके बाद तुम अपने आप को अच्छे से संभाल पा रहे हो? तो यहाँ पे यू उससे कहता है कि मैं उसे काफ़ी मिस करता हूँ। फ़ी उससे कहता है, I think cake भी तुम्हें मिस करता होगा। यहाँ पे वो उससे कहने लगता है, माना कि तुम इस वजह से सैड हो कि वो तुम्हें छोड़ के चला गया है, पर तुम हमेशा इस तरीके से सैड थोड़ी ना रह सकते हो। फ़ी उससे कहता है, तुम्हें पता है मुझे और कुंग को तुम्हारी कितनी चिंता होती है। यहाँ पर उसके पास आके बैठता है ईयू और उससे कहता है, फ़ी मुझे ऐसा फील होता है कि मैं बहुत बड़ा लूज़र हूँ। पहले मुझे इस बात की बिल्कुल चिंता नहीं होती थी कि मेरे ज़्यादा फ्रेंड्स नहीं हैं और ना ही मैं स्कूल में ज़्यादा बातें किया करता था, क्योंकि घर आने के बाद हमेशा मेरे साथ केक रहता था। लेकिन अब केक यहाँ पर नहीं है तो घर वापस आने के बाद मुझे ऐसा फील होता है कि मैं बिल्कुल अकेला हूँ। ऐसा लगता है कि मैं इस दुनिया में अकेला रह गया हूँ। यहाँ पर उससे फ़ी कहता है, तुम्हें ये इसलिए महसूस होता है क्योंकि तुम और केक कुछ ज़्यादा ही अटैच थे। यहाँ पर उससे कहता है यू, अब मैं क्या करूँ फ़ी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। मुझे और लोगों के साथ रहने में कंफर्टेबल फील नहीं होता। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि मैं इनविजिबल पर्सन हूँ। तो यहाँ पर उससे कहता है फ़ी, मैं तुम्हें एक स्टोरी सुनाऊँ? और कहता है, लास्ट टाइम जब मैंने ड्रामा क्लब को ज्वाइन किया था तो वहाँ पर सभी सीनियर्स थे, वो सभी ड्रामा में मेन रोल किया करते थे। वहाँ पे मेरी नई नई शुरुआत थी तो इसलिए मेरे वहाँ पे कोई फ्रेंड्स नहीं थे। मैं चुपचाप एक कॉर्नर में रहता था। वन मंथ लग गया था मुझे वहाँ पे थोड़ा सेटल होने में। तो ये एक नॉर्मल सी बात है, ज़रूरी नहीं है कि हम हर जगह विजिबल हो, पर अगर तुम चाहते हो कहीं पर विजिबल होना तो वहाँ पर तुम्हें खुद एफर्ट डालने पड़ेंगे। कभी-कभी ये सब कुछ अनकंफर्टेबल होता है, पर तुम्हें खुद इन सब चीज़ों से डील करना होगा। उससे कहता है यू, लेकिन मैं कहाँ से शुरुआत करूँ? यहाँ पर भी उससे कहता है, तुम मेरे साथ ड्रामा क्लब ज्वाइन करना चाहोगे? तो यहाँ पर यू कहता है, लेकिन मैं वो नहीं कर सकता। फिर उससे कहता है, पहले तो तुम ये बोलना बंद करो कि तुम वो नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते। चाहे तुम्हें अनकंफर्टेबल फील हो या फिर बैड, पर तुम्हें उन सब चीज़ों को फेस करना होगा। तुम उन सब चीज़ों से भाग नहीं सकते। जहाँ पे तुम अनकंफर्टेबल फील करते हो वहाँ पे एडजस्ट करने की कोशिश करो। हमारे फ्रेंड्स किस चीज़ को लेके डिस्कस करते हैं उस चीज़ पे ध्यान दो। और फिर उससे कहता है, जिन चीज़ों में हम अनकंफर्टेबल होते हैं कभी-कभी उन्हें करना इतना बैड भी नहीं होता। यू उससे कहता है कि मैं ट्राई करूँगा। फिर उससे कहता है, सबसे अच्छी टिप क्या है जो मैं तुम्हें देने वाला हूँ, तुम्हें पता है उस बारे में? यू मना करता है। तो यहाँ पर फिर उसके फेस पर स्माइल बनाता है और कहता है, तुम ज़्यादा से ज़्यादा स्माइल करने की कोशिश किया करो। तुम स्माइल करते हुए क्यूट लगते हो, इससे लोग तुम्हारी तरफ अट्रैक्ट होंगे और वो तुमसे बातें करेंगे।
यू कहता है not really. यहाँ पर फिर हंसता है और उससे कहता है तुम अपने आप को थोड़ा चेंज करो ताकि जब केक वापस आए तो वो तुम्हें देखकर हैरान रह जाए। नेक्स्ट डे दिखाया जाता है यू वापस आता है, उसकी मॉम कहते हैं कुछ खा लो। वो कहता है नहीं मॉम मुझे कंप्यूटर चेक करना है। वो कंप्यूटर पे जाता है और मैसेज करने लगता है केक को। यहाँ पर वो लिखता है उसे कि मैंने फ़ी के साथ ड्रामा क्लब ज्वाइन कर लिया है, कल मेरा फर्स्ट डे था, मैंने वहाँ पे पेंटिंग की। फ़ी वहाँ पे अपनी रिहर्सल में बिज़ी था, मेरे साथ एक लड़की और थी जो पेंटिंग कर रही थी, मैंने उसे देख के स्माइल किया तो उसने भी मेरी तरफ स्माइल किया। मुझे पता चला कि उस लड़की का नाम निक्की है, उसे फूड पसंद है, तो मैं कल सोच रहा हूँ उसके लिए कुछ स्नैक्स लेके जाऊँगा ताकि हम दोनों के बीच में बातचीत हो सके। यहाँ पर कंटिन्यू ईयू भी उसे मैसेज करने लगता है और बताता रहता है कि मुझे अब ड्रामा क्लब में रोल मिल गया है, तीन महीने बाद हमारा परफॉर्मेंस है, हमें रिहर्सल्स करनी है और सेट भी तैयार करना है। आगे वो उसे बताता है कि हमारे नियर बाई एक इंटरनेट कैफ़े भी खुल गया है, अगर तुम भी वहाँ पर होते तो तुम भी बाकी बच्चों की तरह वहाँ पर गेम्स खेलते। आजकल मैं घर डेली लेट जाता हूँ क्योंकि मैं रिहर्सल्स में बिज़ी होता हूँ, पर मेरी चिंता मत करो, मेरे साथ टाल जाता है क्योंकि वो मेरे घर के पास से ही गुजर कर जाता है, इसलिए वो मुझे मेरे घर पे छोड़ देता है। इसी तरीके से डेली वो दोनों एक दूसरे से मैसेजेस पे बात करते हैं और अपने डेली रूटीन्स को शेयर करते रहते हैं। यू कंप्यूटर यूज़ कर रहा होता है तो वहाँ पे उसका ब्रदर आ जाता है, कहता है क्या तुम मेल लिख रहे हो केक को? वो कहता है हाँ। यहाँ पर उसका ब्रदर फोटो देखता है केक का तो कहता है वो तो काफ़ी चेंज हो गया है, बिल्कुल फॉरेनर किड लग रहा है। यहाँ पर ये बताता है कि वहाँ पर लोग रेगुलर अपने हेयर्स को डाई करते हैं, बट मुझे डर है कहीं उसके हेयर फेल डाउन ना हो जाए। यहाँ पे उसके ब्रदर कहते हैं वो इस पे काफ़ी सूट कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होगा, काफ़ी कूल लग रहा है। यहाँ पर यू कहता है हाँ। उसके ब्रदर कहते हैं ज़्यादा लेट तक मत जगना, जल्दी सो जाना, तुम्हारे एग्ज़ाम भी है और तुम्हें गेम पर भी फोकस करना है, कहीं ऐसा ना हो इस चक्कर में तुम बीमार पड़ जाओ। यू कहता है don't worry, मैं ये जल्दी से फिनिश करने के बाद सोने चला जाऊंगा। आगे स्कूल में दिखाया जाता है उनका प्ले होता है और काफ़ी अच्छे से हो जाता है। यहाँ पे उसके सभी फ्रेंड्स होते हैं, साथ में केक के फ्रेंड्स भी होते हैं। केक का एक फ्रेंड तो यहाँ पर यू के फ़ोटोज़ भी क्लिक करता है। तालू से कहता है तुमने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया यू। यू को यहाँ पे काफ़ी सारे रोजेस मिलते हैं, तो यहाँ पर केक के फ्रेंड भी आकर उसे रोजेस देते हैं। यू वहाँ पर उन्हें आने के लिए thanks बोलता है। तो यहाँ पर टा कहने लगता है हम लोग तो यहाँ पे केक के लिए आए थे क्योंकि वो तुम्हें देखना चाहता है, और देखो मैंने तुम्हारे काफ़ी सारे फ़ोटोज़ भी क्लिक किए हैं जो मैं केक को सेंड करूँगा। यू कहता है शायद मैंने अच्छा परफॉर्मेंस किया पर इतना अच्छा नहीं जितना मेरी सिस्टर करती है। यहाँ पर ता कहता है कि तुमने काफ़ी अच्छा किया, लास्ट में तो मुझे रोना ही आ गया था। यू उनसे एक बार फिर thanks बोलता है इस प्ले में आने के लिए। यहाँ पर केक के फ्रेंड कहने लगते हैं कि हम ये चांस कैसे मिस कर सकते थे, और यू तुम्हें देखने के लिए केक तो बहुत ज़्यादा बेचैन है। यू कहता है मैं भी। यहाँ पे फिर टा कहने लगता है चलो हम सभी लोग एक साथ फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं। यू यहाँ पे अपने फ्रेंड्स को भी बुला लेता है। यहाँ पे फिर वो लोग सभी फ़ोटोज़ क्लिक कर रहे होते हैं, तो बहुत ध्यान से टाल जो होता है वो सिर्फ यू को ही देख रहा होता है और स्माइल करता है।
ईयू के घर पे दिखाया जाता है जहाँ पे उसके फ्रेंड्स होते हैं, साथ में वो लोग यहाँ पे न्यू ईयर सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। उसकी मॉम ने उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा फूड भी बनाया होता है। उससे भी कहता है जाके टीवी स्टार्ट करो, अभी काउंटडाउन शुरू होने वाले होंगे। ईयू जाता है टीवी ऑन करने के लिए तो वहाँ पे एक रेडियो रखा होता है। उसे देख के उसे याद आता है कि किस तरीके से वो केक के साथ न्यू ईयर्स की काउंटडाउन स्टार्ट किया करता था और यहाँ पे वो न्यू ईयर सेलिब्रेट करते थे। साथ में ईयू उससे कहता था कि हम नेक्स्ट ईयर भी इसी तरीके से काउंटडाउन करेंगे, मुझे तुम्हारे साथ ये करना अच्छा लगता है। तो यहाँ पर उससे कहा था केक ने, अगर तुम्हें ये सब कुछ अच्छा लगता है तो तुम इस मोमेंट को हमेशा याद रखना। उससे कहता है ईयू, अरे तुम मेरे पड़ोस में ही तो रहते हो, कहाँ जाने वाले हो तुम मुझसे दूर, हर साल ये हम साथ में करेंगे। केक उससे कहता है ठीक है। यहाँ पर वो ये सब कुछ सोचता है क्योंकि उसके साथ इस साल केक नहीं है। इस बार वो अपनी फ्रेंड्स के साथ न्यू ईयर सेलिब्रेट करता है। उनके एग्ज़ाम्स होते हैं वो फिनिश हो जाते हैं। फिर हम देखते हैं बस स्टॉप पर वेट करते हुए ईयू को और साथ में उसके होता है फ़ी, जहाँ पर फ़ी कहता है उससे कि हाई स्कूल कितनी जल्दी फिनिश हो गया, टाइम कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। यू कहता है तुमने सही कहा। फ़ी उससे कहता है ऐसा लग रहा है कि कल ही तो हमने स्कूल ज्वाइन किया था साथ में और आज देखो कंप्लीट भी हो गया। तभी वहाँ पर बस आ जाती है। ईयू कहता है अब मुझे जाना होगा। जाने से पहले वो कहता है फ़ी से क्या मैं तुम्हें हग कर सकता हूँ। यहाँ पे वो दोनों एक दूसरे को अच्छे से हग करते हैं। ईयू बस में आके बैठ जाता है और सोचता है कितनी जल्दी हाई स्कूल कंप्लीट हो गया। मुझे आज भी वो दिन याद है जब मैंने केक के साथ स्कूल को ज्वाइन किया था सेवन ग्रेड में। वहाँ पे बारिश होने लगती है तो वो अपनी बस की विंडो बंद कर लेता है और कहता है उस दिन मैं बिल्कुल भी स्कूल नहीं आना चाहता था, मैंने तुम्हें कितने टाइटली हग किया हुआ था घर पे, क्योंकि मुझे स्कूल चेंज करना पसंद नहीं है। नए लोगों से मिलना, नए फ्रेंड्स, नए टीचर, ये सब कुछ मुझे कितना अनकंफर्टेबल फील कराते थे। बट मैं बहुत लकी था क्योंकि मेरे पास तुम थे। चाहता था कि हम अपना हाई स्कूल एक साथ फिनिश करें, लेकिन उस समय मैं कितना काउबर्ड था ना, मैंने ये सारे चांस मिस कर दिए। वो यहाँ पर बस से उतर जाता है तो यहाँ पे वो रिमेंबर करता है कि लास्ट टाइम जब उसके शूज़ गंदे हो गए थे तो किस तरीके से केक ने क्लीन किए थे। यहाँ पे वो सोचता है काश हम दोनों साथ स्कूल में एक साथ जाते, लाइन अप में भी एक साथ खड़े होते और क्लासरूम में भी मैं तुम्हारे साथ ही बैठता। काफ़ी सारे मज़े हम लोगों ने साथ में किए होते। शायद मैंने तुम्हें इस तरीके से अवॉइड ना किया होता जैसे कि मैं हमेशा करता था। अगर मैं पास्ट के टाइम में वापस जा पाऊँ तो मैं तुम्हारे साथ हर चीज़ को एक अलग तरीके से करना चाहूँगा, लेकिन अब वो सब कुछ मैं नहीं कर सकता। हम देखते हैं बारिश में भीगते हुए आता रहता है ईयू और सोचता है जो सब कुछ मैंने पहले नहीं किया है अब मैं वो सब कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझ पे प्राउड फील करो केक। अगर तुम मेरे इस ईमेल को पढ़ के स्माइल करते हो तो इसका मतलब ये है कि मैं भी हैप्पी फील कर रहा हूँ।
यहाँ पर यू कैलेंडर्स की डेट को टिक करता रहता है और कहता है कि मैं तुम्हें जल्द से जल्द देखना चाहता हूँ केक, मैं तुम्हें इतना मिस कर रहा हूँ कि ये मिस वर्ड भी मेरी फीलिंग्स को डिस्क्राइब नहीं कर सकता कि मैं तुम्हें कितना ज़्यादा मिस करने लगा हूँ। यहाँ पर वो ये सब कुछ ईमेल में टाइप करके सेंड कर देता है केक के पास। सो गाइस, इसी के साथ ये वाला एपिसोड फिनिश हो जाता है। गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत से लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं पर चैनल सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस का अपडेट आपको मिलता रहे। चलिए तो अब मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.